अस्सलामू अलेकुम फ्रेंस मैं हूँ हीना और आप लोगों का वेलकम है मेरे यूटूब चनल हीना बी हेल्दी में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी कनफर्म होने के बाद प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद आप अपने प्रेगनेंसी के कितने हाफ़ते चल रहे हैं ये कैसे घर बैटे ही इजीली पता कर सकते हैं अक्सर बहुत सारी महिला हैं प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद ये उनके मन में हमेशा शंकाएं रहती हैं कि मेरी प्रेगनेंसी कितने वीकी चल रही है, कितने दिन हो गए है मुझे प्रेगनेंट होके आज की इस वीडियो में हम उसी के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं तो चलिए फ्रेंज आज का ये वीडियो शुरू करते हैं प्रेगनेंसी कनफार्म होने के बाद प्रेगनेंसी का कितना हफता चल रहा है ये आप अपने घर पे ही आसानी से पता लगा सकते हैं माल लिजे किसी महिला का मासिक चक्र 28 से लेके 30 दिन का है ऐसी महिलाओं का मासिक चक्र रेगुलर कहा जाता है आपको सबसे पहले क्या करना है आपकी जब लास्ट पीरड आई थी लास्ट पीरड की डेट आपको एक डायरी के अंदर लिखके रख लेनी है क्योंकि इसी डेट से हमें अपनी प्रेगनेंसी की काउंटिंग करनी है इसलिए आपको आपके पीरड की लास्ट डेट लिख लेनी है आपकी पीरड के लास्ट डेट से लेके अब तक कितने दिन हुए हैं वो आपको काउंट करने है माल लीजे किसी महिला का एक जनवरी को last period आया था और अभी चल रहे हैं February की 12 तारिक तो कितने दिन हुए जनवरी में हम 30 दिन count कर लेंगे और अभी के 12 यानि कि पुरे कुल मिला के आपके days होते हैं 42 days 42 days भी आपको अपनी diary में लिख लेना है और इसको आपको divide करना है 7 से जब आप 42 को divide करते हैं 7 से तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 6 आ रहा है यानि आपकी pregnancy 6 week की चल रही है तो आप अपने घर बैटे ही इसको आसानी से पता लगा सकते हैं अगर मालीजे किसी lady को irregular periods है वो अपने period की date याद नहीं रख पाती है या फिर बहुत ज़ादा irregular है आपको याद ही नहीं है कि आपकी period कब आई थी last तो ऐसी condition में आपको एक ही काम करना है आपको डॉक्टर के पास जाना है डॉक्टर आपका एक ultrasound करेंगे और ultrasound में डॉक्टर को ये पता लग जाएगा कि आपकी pregnancy कितने week की चल रही है और वहाँ ultrasound में उपर pregnancy का week भी लिखा होता है जिसको आप भी देखकर आसानी से पता लग आ सकते हैं अब मैं आपको एक बात और बता दू अगर किसी महिला को ये calculate करने नहीं आ रहा है तो आपके last period जबी भी आये थे उसी दिन से आपको अपकी pregnancy को मानना है मान लीजे अगर आपका एक जनवरी को पीरड आया था last तो उसी दिन से आपको pregnancy को count करना है और आप तक इतने भी दिन होते हैं उतने आपके दिन होते हैं pregnancy के मान लीजे किसी महिला का एक जनवरी को period आया था और अभी चल रहा है February की 12 तारीक तो कितने दिन होगा जनवरी के 30 और अभी के 12 तो 42 days की आपकी pregnancy चल रही है आप इस तरीके से भी आसान घर बैठके ही अपनी pregnancy के कितने week चल रहे हैं यह पता लगा सकते हैं I hope इस वीडियो के जरिये मैंने आपको जो knowledge दी है वो आपको अच्छी लगी होगी इसी तरीके की infertility के उपर अच्छी अच्छी टिप्स देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और हमारे android application हीना health को भी download कर सकते हैं वहाँ प मैंने link description box में दे दिया है वीडियो अगर आप लोगों को दिल से पसंदा तो like, comment, share जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करके bell notification भी on कर ले आज के लिए friends बस इतना ही मिलती हूँ आप लोगों से next वीडियो में next topic के साथ जबता के लिए अल्ला हाफिस